Hey everyone, welcome back. So guys, इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ Lumion में इंटीरियर की Realistic Rendering कैसे करनी है और जो भी टेक्सचर्स आपने 3ds max में या vray में यूज़ किए उस टेक्सचर के साथ में मॉडल को Lumion में कैसे इंपोर्ट करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो इसको लाइक जरूर कर दीजिए और अगर पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे एक लिविंग रूम का सीन है और मैंने यहाँ पे vray Material को यूज़ किया है। अगर आप चाहते हो कि ये सारे के सारे टेक्सचर्स जो है आपके Lumion में इंपोर्ट हो जाए जब भी आप मॉडल को इंपोर्ट करें, तो उसके लिए आपको सबसे पहले जो vray Material है उसको स्टैंडर्ड मटेरियल में कन्वर्ट करना होगा। उसके लिए आप यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकते हैं, लाइम एक्सपोर्टर या फिर vray Material कन्वर्टर। तो मैं यहाँ से vray Material कन्वर्टर को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से vray to standard material convert आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और आप यहाँ से नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे कन्वर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे कन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ से इसको यस कर दीजिए। तो जो भी आपका vray Material था वो कुछ सेकंड्स के अंदर ही इसको स्टैंडर्ड मटेरियल में यहाँ पे कन्वर्ट कर देगा। आपको यहाँ से इसको क्लोज कर देना है। क्योंकि हमारा यहाँ पे डन हो चुका है। आप देख सकते हैं अभी ये स्टैंडर्ड मटेरियल में कन्वर्ट हो चुका है। जो भी हमारे यहाँ पे मटेरियल है वो सारे के सारे अभी स्टैंडर्ड मटेरियल में कन्वर्ट हो चुके हैं। उसके बाद हमें यहाँ से इसको मॉडल को यहाँ से एक्सपोर्ट कर देना है। तो जो भी फाइल का लोकेशन आप यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहते हो यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिए और इसको यहाँ से FBX format में सेव कर दीजिए, एक्सपोर्ट कर दीजिए। सॉरी, मैं आपसे मेरा फाइल का लोकेशन यहाँ पे दे देता हूँ। तो यहाँ से नेमिंग भी कर देता हूँ इसको लिविंग रूम। और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे FBX format को यहाँ पे सिलेक्ट करके रखा है। तो सिंपली आपको यहाँ से इसको ओके कर देना है और आपका मॉडल यहाँ पे एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगा। इसे ओके कर दीजिए। कुछ एरर्स थे वहाँ पे। अभी हम यहाँ पे Lumion में आ जाते हैं। यहाँ से हमें जो मॉडल हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट किया था उसको यहाँ से इंपोर्ट कर लेना है। ये वाला मॉडल हमने इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से ओपन कर लेना है। इसे नेम दे देना है और यहाँ से इसको ओके कर देना है। तो ये हमारा जो मॉडल है यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। इसको यहाँ पे क्लिक कर दीजिए।
और यहाँ से एरो जो लिखा है उसको सेलेक्ट ऑप्शन उसको सेलेक्ट कर देना है। तो आप देख सकते हैं जो भी हमारे यहाँ पे टेक्सचर्स थे 3ds max के फाइल में, तो सारे के सारे टेक्सचर्स हमें यहाँ पे आ गए हैं। विथ टेक्सचर्स हमने यहाँ पे मॉडल को प्रॉपर तरीके से इंपोर्ट कर लिया है। जो हमने यहाँ पे vray मटेरियल को स्टैंडर्ड मटेरियल में कन्वर्ट किया था, उसके बाद हमने उसको एक्सपोर्ट किया था एफबीएक्स फॉर्मेट में, उससे हमारा जो टेक्सचर्स था सारे के सारे टेक्सचर्स हमें यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे मॉडल को इंपोर्ट करना है। अभी आप देख सकते हैं जो हमारा टेक्सचर्स है उस पर हमें प्रॉपर तरीके से रिफ्लेक्शन नहीं है, तो हमें यहाँ पे सबसे पहले सारे के सारे जो हमारे ऑब्जेक्ट है उसको आपसे मटेरियल में जाके उसको सेलेक्ट कर लेना है और रिफ्लेक्शन को एडजस्ट कर लेना है। जैसे आप मटेरियल पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसे मटेरियल का कस्टम ऑप्शन में जाके स्टैंडर्ड को सेलेक्ट करना है और यहाँ से जो आप स्टैंडर्ड पे सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे रिफ्लेक्शन शो करेगा। मगर ये इसका बेसिक रिफ्लेक्शन है, आपको यहाँ से इसका पैरामीटर को यहाँ से चेंज कर देना है। ग्लोसीनेस को और रिफ्लेक्शन को आप यहाँ से थोड़ा सा चेंज कर लीजिए, जितनी आपको रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप इसको यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिए। उसके बाद आप यहाँ से दूसरे वाले ऑब्जेक्ट को भी यहाँ पे सेलेक्ट करके सेम प्रोसेस आपको यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे जो हमारे वुड्स के पैनल्स है उसके भी हमारा यहाँ पे रिफ्लेक्शन ऐड करना है, तो आप यहाँ से इसको स्टैंडर्ड पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो उसको आपको यहाँ से रिफ्लेक्शन और ग्लोसीनेस को यहाँ से कम कर देना है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे रिफ्लेक्शन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो सारे यहाँ पे जो भी आपके ऑब्जेक्ट है सबको आप सिलेक्ट कर लीजिए एक एक करके और इसका रिफ्लेक्शन को आप यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिए। सारी के सारी चीज़ें मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ जो भी मेरे यहाँ पे रिफ्लेक्शन आने वाला है। अगर आप किसी को किसी चीज़ आपके यहाँ पे इम्पोर्टेंट नहीं तो आप उसको छोड़ भी सकते हैं, तो भी आपका टेक्सचर जो है प्रॉपर तरीके से यहाँ पे शो करेगा। इस साइड में भी यहाँ पे मेरा टेक्सचर है। अगर मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि ये वाला जो मेरा फ्लोरिंग का टाइल है काफ़ी यहाँ पे डार्क है, तो मैं इसको यहाँ पे चेंज भी कर सकता हूँ। आपको यहाँ से मटेरियल में जाना है, इंडोर में जाना है और आपको यहाँ पे Lumion की जो यहाँ पे मटेरियल लाइब्रेरी, यहाँ से आप किसी भी टेक्सचर को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं और किसी भी टेक्सचर को आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मैं मार्बल में आया, आप यहाँ पे चेक कर लीजिए। हमें यहाँ पे स्टाइल चाहिए तो हम यहाँ पे टाइल में देखते हैं हमें किस तरीके के यहाँ पे मटेरियल यहाँ पे मिल रही है।
मैं थोड़ा सा यहाँ पे वाइट कलर वाला चाहिए। ओके, तो ये वाला हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे आप डबल, डबल क्लिक करोगे तो इसकी प्रॉपर्टी यहाँ पे शो करेगी और यहाँ से आप इसका स्केलिंग कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से इसको यस कर देना है, सेव कर देना है। तो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे आपको उसको टेक, टेक्सचर से आपको उसको रिफ्लेक्शन करना है। तो मैं इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, जिससे हमारा यहाँ पे टाइम बच जाए। सबको मैं यहाँ से टेक्सचर्स को रिफ्लेक्शन पे एडजस्ट कर लेता हूँ। तो ऑलराइट, हमारा, हमारा जो यहाँ पे रिफ्लेक्शन का जो पार्ट था मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे एक और चीज़ करनी है। आप यहाँ पे लाइट में जाएंगे, लाइट पे आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। हो सकता है अगर आप यहाँ पे lumion 10 यूज़ कर रहे हो तो आपको यह ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलेगा, तो आपको यहाँ से लाइट में जाना है। मैं यहाँ पे lumion 9 यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको यूटिलिटी का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पे रिफ्लेक्शन कंट्रोल करके यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ से इसको ओपन कर लेना है, तो क्लिक करके यहाँ पे इसको प्लेस कर देना है सेंटर में कहीं पे भी।
इससे क्या होगा, जो भी आपका रिफ्लेक्शन है वो थोड़ा सा आपका कंट्रोल करेगा। तो ये वाला ऑप्शन भी आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। उसके बाद आप यहाँ से कैमरा को सिलेक्ट कर लीजिए। कैमरा पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कैमरा व्यू दिखाएगा। तो कैमरा को आप यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिए। तो मैं चाहता हूँ कि मुझे थोड़ा सा वाइड यहाँ पे और क्लोज यहाँ पे कैमरा मिले, तो वन मीटर हाइट में यहाँ पे रख रहा हूँ। और इस, इसका जो फोकल लेंथ है आप इसको थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, जिससे आपको एक क्लोज यहाँ पे फ्रेम यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ऑलराइट, तो आप यहाँ से इसको कैमरा वाला जो आइकॉन दिख रहा है उस पर क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा पे सेट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से जो मेरे यहाँ पे कुछ चीज़ें रहेगी तो मैं यहाँ पे उसको भी देख लेता हूँ। ये मेरा रिफ्लेक्शन यहाँ पे रह गया था, टीवी का जो यूनिट है, जो चीज़ें मेरे यहाँ पे रह गई तो मैं इसको फटाफट यहाँ पे कर देता हूँ। देन हमारा यहाँ पे जो सीलिंग में हमने लाइट लगाया है, तो हमें यहाँ पे एक लाइट का मटेरियल यूज़ करना है। हम यहाँ पे लाइट नहीं लगाएंगे, सिर्फ लाइट के मटेरियल से ही हमारा यहाँ पे काम चलाएंगे। तो ये वाला जो इसका मटेरियल है इसको भी हम यहाँ पे ग्लोसीनेस जो इसका थोड़ा सा कम कर देते हैं। और लाइट के लिए हम यहाँ पे इमिसिव मटेरियल को यूज़ करेंगे। वो सेंटर वाले पार्ट को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे आप तो आपको यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन मिल जाएगा इमिसिव। आप इसको यहाँ पे बढ़ाएंगे तो आपका जो लाइट है, आपका यहाँ पर लाइट का मटेरियल जो है आ जाएगा। और आप यहाँ से इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लाइट का कलर भी चेंज कर दिया है। उसके बाद आप इसको यहाँ से ओके कर दीजिए। वापस से हमें यहाँ से कैमरा में जाना है, कैमरा पे क्लिक कर दीजिए। अभी हम यहाँ पे कुछ इफेक्ट्स ऐड करते हैं। यहाँ पे आप कस्टम इफेक्ट पे क्लिक कर दीजिए, आपको यहाँ पे कुछ प्रीसेट मिल जाएंगे, जैसे कि realistic, day light, night light और इंटीरियर। तो हम यहाँ से इंटीरियर का रेंडर कर रहे हैं तो इंटीरियर का जो प्रीसेट है हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। और ये काफ़ी ज़्यादा इसका कलर यहाँ पे वाइट अपना वार्म कलर दिख रहा है, तो हम इसको टेम्परेचर को यहाँ से थोड़ा सा कम कर लेंगे। टेम्परेचर आप यहाँ से इसका एडजस्ट कर लीजिए, जो टेंट है इसका कलर का, तो आप अपने हिसाब से इसको देख सकते हैं आपको किस टेंट में चाहिए।
तो आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, खाली हमें यहाँ पे जो वार्म कलर आ रहा था उसको हम यहाँ से थोड़ा टेम्परेचर कम कर देंगे और एक्सप्लोजर भी आप यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा भी नहीं बढ़ाना है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे एक्सप्लोजर को यहाँ पे बढ़ा देते हैं। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं क्या क्या चीज़ें आपको यहाँ पे प्रीसेट में ऐड हो गई है। तो डेप्थ ऑफ फील्ड की मुझे यहाँ पे ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको यहाँ पे ऑफ ही कर देता हूँ। किसी भी लेयर को यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ से रिफ्लेक्शन में जाना है। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्शन का यहाँ पे एडिट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ से ऐड पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे जो प्लस वाला आइकॉन दिख रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक प्लेन मिलेगा। तो जिस जिस जगह पे आपको रिफ्लेक्शन चाहिए उस जगह पे आप उस प्लेन को ले जाइए, आपका यहाँ पे रिफ्लेक्शन ऐड हो जाएगा। तो मुझे जहाँ जहाँ पे भी रिफ्लेक्शन चाहिए, तो ऊपर मुझे कुछ ज़्यादा रिफ्लेक्शन की ज़रूरत नहीं है, तो उस तरीके से आप यहाँ पे रिफ्लेक्शन को ऐड कर सकते हैं। अगर आपका कुछ रिफ्लेक्शन गलत हो जाता है तो आप उस वाले यहाँ पे रिफ्लेक्शन पे डबल क्लिक करेंगे तो वो वहाँ से डिलीट हो जाता है। तो आप यहाँ पे रिफ्लेक्शन को सेलेक्ट कर लीजिए, जिस जगह पे आपको रिफ्लेक्शन की ज़रूरत है वहाँ पे आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए और ऐसे आपको ओके वाला ऑप्शन है उसको आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। तो आपका जो रिफ्लेक्शन है यहाँ पे ऐड हो चुका है। हमने नॉर्मल पे यहाँ पे रखा है, अगर बाद में हमें ज़्यादा उसकी ज़रूरत पड़ेगी तो इसको आप पे बढ़ा सकते हैं। कुछ कुछ पार्ट मेरे यहाँ पे रह गए थे तो रह भी गए जाते हैं तो कोई इसका प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको वहाँ पे रिफ्लेक्शन मिलेगा, मगर थोड़ा सा यहाँ पर रिफ्लेक्शन का आपको जो Lumion का रिफ्लेक्शन है वो डिफ़ॉल्ट रिफ्लेक्शन आपको मिलेगा। हमारे जो यहाँ पे सामने कर्टन्स लगाए तो उसको हम यहाँ से थोड़ा सा ट्रांस ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं, जिससे हमारा जो बाहर का लाइट है वो हमें प्रॉपर तरीके से अंदर आए। ऐसा आपको ट्रांसपेरेंसी मिल जाएगी। अब उस पर क्लिक करके उसका ट्रांसपेरेंसी कम कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे एक रेंडर निकाल के देखते हैं कि हमें किस तरीके का हमें यहाँ पे जो हमारा रेंडर है वो आ रहा है। उससे पहले हम यहाँ से एक इफेक्ट में जाके यहाँ पे कुछ और प्रीसेट हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, टू पॉइंट पर्सपेक्टिव, जिससे आपका जो व्यू है एकदम प्रॉपर तरीके से वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल आएगा।
वापस से हमें यहाँ से इफेक्ट को ऐड करना है। अभी हम यहाँ पे एक रियल स्काई को भी ऐड कर लेते हैं। तो आप वापस से डबल क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रियल स्काई मिल जाएंगे। मैं यहाँ से एक क्लियर स्काई को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आप इसके पोजीशन को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे इसकी पोजीशन को सेट कर लीजिए। तो ये वाला पोजीशन मुझे सही लग रहा है तो मैं यहाँ से इसको रख देता हूँ। अभी हम इसका एक रेंडर कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें यहाँ पे क्या चीज़ें आ रही है। अगर कुछ चेंज करना होगा तो आप इसको चेंज कर लेंगे। यहाँ पे मैं स्मॉल साइज का यहाँ पे रेंडर कर लेता हूँ। डेस्कटॉप पे यहाँ से सेव कर देते हैं हम इसको। कोई भी अपने में यहाँ पे कर दीजिए। ऑलराइट, तो हमारा रेंडर यहाँ पे हो चुका है। तो रिफ्लेक्शन भी हमें ठीक ठाक ही आ रहा है, मगर बाहर का जो लाइट है हमारा यहाँ पे ब्लॉक हो चुका है क्योंकि जो विंडो का मटेरियल है हमने उसको ट्रांसपेरेंट नहीं किया था और लाइट भी हमारा यहाँ पे थोड़ा सा कम आ रहा है, तो हमें लाइट भी थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ाना पड़ेगा और रिफ्लेक्शन को भी हम यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट वगैरह हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो विंडो का मटेरियल है उसको ट्रांसपेरेंट कर देते हैं, जिससे कि हमारा लाइट प्रॉपर तरीके से अंदर की तरफ आए। आपको वही सेम चीज़ यहाँ पे भी यूज़ करनी है। लाइट को अपना विंडो को जो मटेरियल है उसको सेलेक्ट करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड में जाना है, इसका ग्लोसनेस को आप यहाँ से थोड़ा सा कम कर दीजिए। वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हमें दिखने वाला नहीं है, सिर्फ ट्रांसपेरेंसी हम यहाँ पे इसकी बढ़ा देंगे जिससे कि हमारा लाइट जो है प्रॉपर अंदर आए। तो दोनों जो इसको विंडो को मटेरियल थे मैंने इसको थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट कर दिया है, ट्रांसपेरेंसी इसकी बढ़ा दी है। वापस से हमें यहाँ पे कैमरा में जाना है। यहाँ पे जो मेरा रिफ्लेक्शन है थोड़ा सा मुझे कम आ रहा है, आप इसको यहाँ से भी बढ़ा सकते हैं थोड़ा सा। एक बार हम सबको चेक कर देते हैं कि हमने यहाँ पे रिफ्लेक्शन प्रॉपर किया है कि नहीं। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं वापस एक बार, ऐसे ओके कर देना है। ये वाला मटेरियल भी हमें यहाँ पे प्रॉपर शो नहीं कर रहा है, तो हम क्या करते हैं इसको यहाँ से चेंज ही कर देते हैं। Lumion का जो मटेरियल है वही मटेरियल हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। मेटल में जाना है और यहाँ से कोई भी मेटल वाला मटेरियल आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। और जो लाइट का हमारा यहाँ पे पार्ट है जो हमें लाइट हमें यहाँ पे कम मिल रहा है तो हम इसको भी यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे इसका रिफ्लेक्शन जो है यहाँ से जो लो था उसको नॉर्मल कर देते हैं। जैसे आप यहाँ पे नॉर्मल करोगे तो आपको व्यू पोर्ट में नज़र आ रहा है, जैसे आप नॉर्मल पे क्लिक करोगे तो आपका रिफ्लेक्शन यहाँ पे बढ़ जाता है। लो पे क्लिक करोगे तो काफ़ी कम आ रहा है, तो हम यहाँ पे नॉर्मल पे रखते हैं इसको और ऐसे बैक कर लेते हैं वापस। स्काईलाइट वगैरह आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं और आप अपने हिसाब से अब सारी चीज़ों को आप यहाँ पे चेक कर लीजिए। अगर आपको कोई चीज़ यहाँ पे कम करनी है, किसके पैरामीटर आपको कम करने तो आप यहाँ पे कम कर सकते हैं। वापस से हम यहाँ पे कलर करेक्शन में जाएंगे और यहाँ से जो कॉन्ट्रास्ट है हम इसको थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ा देते हैं। फिर से एक बार हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं रेंडर करके कि हमें प्रॉपर यहाँ पे हमारा चेंजेस हुआ है कि नहीं है। तो आप देख सकते हैं रिफ्लेक्शन भी ऐड हो चुका है। तो ये हमारा यहाँ पे रेंडर आ चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें लाइट वगैरह हमें यहाँ पे चेंज कर देना है। रिफ्लेक्शन प्रॉपर हमें यहाँ पे आ रहा है, बिल्कुल रियलिस्टिक जो लुक होता है वो हमें यहाँ पे मिल रहा है। थोड़ा सा ब्राइटनेस को हमें यहाँ पे कम करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो गया है। तो ब्राइटनेस को आप यहाँ से कम कर सकते हैं या फिर एक्सपोजर जो आपने बढ़ा था आप उसको भी कम कर सकते थे। तो हम यहाँ से इजीली ब्राइटनेस को कम कर देते हैं और इसका जो रिफ्लेक्शन है वो प्रॉपर नहीं आ रहा है। हो सकता है हमने यहाँ पे कुछ गलत कर दिया हो। थोड़ा सा हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं। अभी जो लाइट हमारा यहाँ पे कम आ रहा है तो हम लाइट को भी यहाँ से थोड़ा सा बढ़ा ही देते हैं एक बार। यहाँ से आपको लाइट का मटेरियल जो हमने यहाँ पे बढ़ाया था उसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से सेटिंग में जाके इसकी वैल्यू को हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो लाइट भी हमारा यहाँ पे बढ़ जाएगा। इसके बाद सिंपली यहाँ से ओके कर देना है।
और जो जो चीज़ें आपकी यहाँ पे रह गई है रिफ्लेक्शन ऐड करने की, तो आप उसको यहाँ पे कर लीजिए एक बार। मेरे शायद ये रह गया था यहाँ पे, तो हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं फटाफट। तो अभी हम इसका फाइनल रेंडर करेंगे और उसको फोटोशॉप में भी आपको मैं दिखाऊंगा कैसे एडिट करना है। एक बार हम थोड़ा सा रेंडर करने से पहले रिफ्लेक्शन को चेक कर लेते हैं, कोई हमारी चीज़ यहाँ पे छूट तो नहीं गई है या फिर कहीं हमने गलत रिफ्लेक्शन यहाँ पे नहीं कर दिया है। ये भी हमने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया था। चलिए फिर वापस से कैमरा में जाते हैं हम लोग। कैमरा पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे भी व्यू पोर्ट में भी देख सकते हैं जो चेंजेस आपने किए वो प्रॉपर तरीके से आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर आपको यहाँ से ही चेंज करना है तो आपको बिना रेंडर किए आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। एक बार आप सारी चीज़ों आपको जो आपने यहाँ पे प्रीसेट ऐड किया उसको एक बार चेक कर लीजिए। अगर आपको किसी चीज़ में आपको इसकी वैल्यू को कम करना है या ज़्यादा करना है आप उसको कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इतना ठीक है मेरे लिए। अभी हम यहाँ पे एक प्लांट को भी ऐड कर देते हैं जो हमारा खाली एरिया यहाँ पे दिख रहा है। तो रेंडर करने से पहले हम यहाँ पे एक प्लांट यहाँ पे ऐड कर देंगे। ऑलराइट, हमने यहाँ पे प्लांट को ऐड कर दिया एक। अभी हम यहाँ से इसका रेंडर निकाल लेते हैं। यहाँ से हम स्पेकुलर को भी और यहाँ पे ऐड कर लेंगे और डेस्कटॉप साइज में हम यहाँ पे इसको रेंडर करते हैं। तो रेंडर होने देते हैं एक बार इसको।
ऑलराइट गाइस, नाउ अभी मेरा जो फाइनल रेंडर है हो चुका है। अभी हम इसको सेव कर लेते हैं। अभी ऑलरेडी ये सेव हो चुका है फाइल के लोकेशन में, डेस्कटॉप में। तो अभी हम इसको फोटोशॉप में लेके जाएंगे और उसको एडिट कर, एडिटिंग करके आपको मैं दिखाता हूँ कि इसको किस तरीके से आपको एडिट करना है। जो भी आपका और एक्सप्लोजर है या फिर कलर का कोई इश्यू है तो आपको इसको फोटोशॉप में सॉल्व कर सकते हैं। एक बिल्कुल रियलिस्टिक आपका यहाँ पे जो इमेज होती है आपको यहाँ पे मिल जाती है। बहुत ही ईजी और आसान तरीके से आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आ जाते हैं हम यहाँ पे फोटोशॉप में। दोनों चीज़ें जो होती हैं हमने यहाँ पे ऐड की थी, एक स्पेकुलर था और जो हमारा मेन इमेज था वो। स्पेकुलर को मैं यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ और इसकी इमेज की एक कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से। यहाँ से सिंपली हमें फिल्टर में जाना है, कैमरा रॉ फिल्टर को यहाँ से ओपन कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ से ऑटो पे क्लिक कर दीजिए तो जो भी सारी चीज़ें होगी वो फोटोशॉप अपने आप यहाँ पे चेंज कर देगा। उसके अलावा अगर आपको यहाँ से कुछ चेंज करना है तो आप इसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट कम लग रहा है तो मैं यहाँ से कॉन्ट्रास्ट बढ़ा देता हूँ। यहाँ पे भी आप इसको चेंज करके अपने हिसाब से आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो जो मैं यहाँ पे चेंजेस कर रहा हूँ मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कर रहा हूँ। अगर आप फोटोशॉप में काफ़ी अच्छे तो आप अपने हिसाब से भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। कॉन्ट्रास्ट को मैं हमेशा थोड़ा बढ़ा देता हूँ और हाईलाइट भी ठीक ही है। तो ये सब चीज़ें करने के बाद आप यहाँ से इसको ओके कर दीजिए। देन आप देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर, एक यहाँ पे एक जो रियलिस्टिक इमेज होती है उस तरीके का हमें यहाँ पे लुक मिल रहा है। उसके बाद आप यहाँ से स्पेकुलर को ऑन कर दीजिए और इसको यहाँ से स्क्रीन कर दीजिए तो आपका जो रिफ्लेक्शन है वो प्रॉपर आपको यहाँ पे शो करेगा। इसकी ओपेसिटी आप चाहे तो आप यहाँ से कम कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, ये था मेरा यहाँ पे रेंडरिंग जो lumion में फाइनल रेंडर मैंने यहाँ पे किया, आपको यहाँ पे दिखा दिया। उसके बाद आप यहाँ पे आप कुछ चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं अगर आपको करनी है तो, तो या लेवल्स आप इसकी बढ़ा सकते हैं, कलर करेक्शन आप यहाँ पे कर सकते हैं।
तो ये था हमारा Lumion का रियलिस्टिक Rendering interior का। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट्स में कमेंट्स करके बताइए। और अगर आपको ये अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, और पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले। तो ये था हमारा रेंडरिंग। बाकी सारी चीज़ें आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे कलर्स वगैरह मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। अगर आपको यहाँ पे कलर्स चेंज करने की नीड है तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। सो गाइज आप देख सकते हो एक रियलिस्टिक यहाँ पे हमें रेंडर यहाँ पे मिल गया है और काफ़ी आसानी से और इजीली हमें यहाँ पे Lumion में यहाँ पे रेंडरिंग को मिल जाता है ऑप्शन। उसके बाद आप अपनी इमेज को यहाँ से एक्सपोर्ट कर लीजिए और सेव कर लीजिए। बहुत ही ईजी होता है Lumion में रेंडरिंग इंटीरियर को रेंडर करने के लिए। आप इसका एक वीडियो भी बना सकते हो, वो भी आपका काफ़ी जल्दी बन जाता है और compare to 3ds Max. 3ds Max में अगर आप vray में भी रेंडर करोगे, सिर्फ इमेज को रेंडर करोगे तो भी आपका 1 से 1.5 घंटा या 2 घंटा जा सकता है। तो Lumion में प्रेफर करूँगा कि Lumion में भी आप ट्राई करो। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छी आप आपको जो रेंडरिंग है आपकी मिल जाती है। और चाहे तो आप इसका एक वीडियो भी बना सकते हो, वो भी आपको बहुत कम टाइम में मिल जाता है। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.